मसरत फातिमाद बनाने जा रही हूं आपकी फर्माइश पे कद्दू और मटन का दाल्चा दाल्चा बनाने के लिए हमें चाहिए मटन, कद्दू, इमली, टामाटर, चनी की दाल, मिठा तेल, प्यास, इलाइची, दालची नी और शाजी अधिए दालची नी और इलाइची, प्यास, धनिया, करियापक, हरी मिर्च, लाल मिर्च पॉडर, अधक लसन, हल्दी पॉडर, नमक, आई अब आपको हम बनाने का तरीखा बताएंगे यह देखे, आप एक बर्दन में तेल डाली थे, हमने दो बड़े चमज तेल लिया है, अब इसमें डालिया प्यास, यह शिफ ब्रॉण होने तक जड़ा प्यास, मीटियम ब्रॉण होने दीजिए, जब तक हम दाल को कुछर में डालेंगे, यह देखे, टमाटे, हाफ कप पानी, और थोड़ा ओयल दालिया, अब हम इससे 4-5 सिटी होने के लिए रख देंगे, यह देखे, प्यास, मीटियम ब्रॉण होगी जड़ा जड़ा है, अलो हम इसमे दालेंगे, आतक लफसे लफसे, अभी सित्थ होटी को लिए, रख दीजिए, आप किसे लिए ने इस तरिफे से इमिली को फोड़ा मिला कर इसका पाली आप निकाल लीजे अब इसमें आप पानी जाद गए पांक से 10 मिली के लिए इस तरह रख दीजिए पाली में अब हम इसमें दालें हल्दी नमक आपको जीतना चाहिए अब हम इसमें दालेंगे मटन यह देखे मटन हमने इसमें दाल दिया है अब आप इसमें दालीए हरा धनिया अब हम आपको फानी दाल दीजिए अब इसे धीमे पर रखिए हमने जो मटन का इस्तेमाल किया है इसमें वह अच्छे से गल जाए और एक सेट देखे हमने कूकर पर रख दिया है देखे हमने एक सेट कूकर रख दिया है दाल अच्छे से गल जाएंगे यह देखिए मटन क अभी गलने के लिए अभी दो सीटी होने का है उसके बाद हम दाल निकालेंगे जब तक देखिए मटन गल गया है इसमें साथ हम दालेंगे कदू धीमी आज पे इसे भूनेंगे अच्छे से यह देखिए कदू के दावचे को इस तरीफे से आप भूलते जाएंगे और धीमे पर पांच मीट के लिए आप रख़ दीजेए कदू अच्छे से जब जाएंगा देखिए इसमें थोड़ा सा पानी दालिया आप पांच मीन के लिए आप इसे ढपकर रख दीजिए यह देखिए कत्वर अच्छे से गल गया है इसे दाल भी अच्छे से गल गई है इम्ली के बानी पर इस तरीखे से आप निकाल लीजिए अब हम दाल में नमक डालेंगे देखिए इस तरीखे से आप इसे समश कर लीजिए सारी दाल को यह देखिए इस तरीखे से बारी के से इस घुतनी के मदद से आप इसे अच्छे से मश कर लीजिए अभी अच्छे से मश हो गई है अब हम इसमें दालेंगे इस जो हमें खटे का पानी निकाल करा आपको इतन चाहिए उतना ही यूज़ करिए ज्यादा मत डाल लीजिए और चने की दाल के साथ इसको मसूर की दाल से भी बना सकते यह दाल के हमने तयार हो गए अब इसमें हम कत्व में ताल दीजिए करिया पक और हरी मिट्च दो कर इसमें दाल लीजिए और आप देखें आपको अभी अगर खटे की जुरूत है तो और खटा यूज़ करिए हमने आदा का पानी दाला है इसमें खटे को पहले आप तक लीजिए उसके बाद और खटे की अगर आपको जुरूत है तो आप डालिए 15 मीट के लिए इसे पकने के लिए रख दीजिए धीम्यास पर रखेए यह देखिए अब मतन का दाल्ता रेडी हो गया है यह देखिए अच्छे से खटा पक गया है अब यह से शर्फ करेंगे इसे देखिए मतन का दाल रेडी है आपकी फरमाईश पे आप इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेर करिए, इन्शालला नहीं रेसेपी के साथ फिर मुलाख़त होगी, अल्ला हाफीज